Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग गवर्नमेंट की अप्रोचेस देखने वाले हैं, गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स देखने वाले हैं, गवर्नमेंट की वो पॉलिसीज देखने वाले हैं जो उन्होंने गरीबी को दूर करने के लिए कदम उठाए। तो गाइस सबसे पहले उन कदमों को बढ़-, आगे बढ़ाने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो और न्यू वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। दूसरी चीज़ गाइस, आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabitamassey। अब आगे बढ़ा, बढ़ते हैं हम अपने चैप्टर की ओर। देखो गाइस, सबसे पहले गवर्नमेंट ने जो अप्रोचेस ली, यानी कि इस गरीबी को दूर करने के लिए जो सबसे पहले अपनी थिंकिंग को मोल्ड किया, तो वो उन्होंने सोचा ग्रोथ की ओर, ग्रोथ अप्रोच रखी कि ग्रोथ अप्रोच क्या कहती है कि ग्रोथ करो देश में और गरीबी को दूर भगाओ। ग्रोथ बोले तो हमारे देश में प्रोडक्शन होगा, हमारे देश की ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा स्केल पर करो, हमारी जब जीडीपी बढ़ेगी, डेवलपमेंट होगा तो अपने आप गरीबी हट जाएगी। पहली अप्रोच इन्होंने ये रखी, जो हालांकि काफ़ी हद तक हुई भी और काफ़ी हद तक ये पॉसिबल नहीं भी हो पाया क्योंकि ग्रोथ हमारे देश में उतनी तेज गति से हुई भी नहीं और कुछ सेक्टर में ग्रोथ हुई, कुछ सेक्टर में नहीं हुई। ठीक है, फिर गवर्नमेंट सीधे हाथों गरीबी को लिया और कैसे उसे दूर किया, Poverty Alleviation Programme यानी कि गरीबी को दूर करने की पॉलिसीज ही ला दी। उन्होंने बोला टेढ़े रास्ते से चल के, यानी कि सब कुछ हम चाहते हैं कि डेवलपमेंट हो और गरीबी दूर हो जाए, तो वो तो हो नहीं पा रहा। अब भाई गरीबी के ऊपर सीधे से हथौड़ा मारो और उसे दूर करो, तो उसके लिए Poverty Alleviation Programme आए, जो कि मैं इस वीडियो में सिखाऊंगी। लेकिन उससे पहले गाइस जो थर्ड गवर्नमेंट ने अप्रोच रखी थी उसका नाम था मिनिमम नीड अप्रोच या मिनिमम नीड प्रोग्राम। ये क्या था कि मिनिमम नीड यानी कि जो एक व्यक्ति की नीड है, ज़रूरत है, उसको गवर्नमेंट पूरा करेगी, जो न्यूनतम ज़रूरत है गवर्नमेंट उसे पूरा करेगी। जैसे कि एजुकेशन हमारी, तो एजुकेशन तो हमारी फ्री कर दी गवर्नमेंट ने, आप सरकारी स्कूल में पढ़ के फ्री एजुकेशन ले सकते हो। हॉस्पिटल्स फ्री करें, खाना मिड डे मील दिया गया गाइस, ताकि हम लोगों को जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है जो गरीबों तक नहीं पहुंच रही वो पहुंचे। राशन सिस्टम लेके आया गया। तो मिनिमम नीड के नाम पर गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी योजनाएं लेके आई, जिसमें राशन सिस्टम में राशन दिया जाता है, मिड डे मील दिया जाता है, खाने पीने के ऊपर भी लेके आई, एजुकेशन पर भी लेके आई, हेल्थ पर भी लेके आई, राइट। अब हम गाइस ये तो गवर्नमेंट की तीन अप्रोचेस थी, जिसमें से जो सेकंड अप्रोच है जो गवर्नमेंट ने सीधा गरीबी पर हथौड़ा मारा कि उसको दूर भगाने के लिए, उसको और मजबूत करने के लिए नहीं, उसको दूर भगाने के लिए, तो उसको दो तरीके से उन्होंने डील किया। फर्स्ट, उन्होंने जो अपने प्रोग्राम रखे, एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम रखा, एक वेज एम्प्लॉयमेंट। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का मतलब स्वरोजगार, यानी कि लोगों, लोग अपना काम खुद करें, अपना बिजनेस खुद स्टार्टअप करें, इसके लिए गवर्नमेंट पॉलिसीज लेके आई। एक वेज एम्प्लॉयमेंट, तो वेज एम्प्लॉयमेंट अभी हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले सेल्फ एम्प्लॉयमेंट देखते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ने लोगों को खुद से उनको प्रोत्साहित किया, मोटिवेट किया कि आप अपना काम खोलो। अब उसके लिए गवर्नमेंट कौन-कौन सी पॉलिसीज लेके आई थी गाइस? तो सबसे पहला rural employment generation programme. Rural मतलब गांव में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम गवर्नमेंट लेके आई थी, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आर ई जी पी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो बेसिकली था, नाम से आपको पता चल जाएगा, रूरल एरियाज के लिए था या स्मॉल टाउन्स के लिए था। और ये कैसे दिया जाता था गाइस? उन लोगों को फाइनेंशियल हेल्प करके, यानी कि in the form of loan. Free में कोई पैसा नहीं दे रही गवर्नमेंट, हमें लोन प्रोवाइड करेगी कम इंटरेस्ट रेट पर, ताकि कोई भी पर्सन अगर बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो वो कर सके, राइट। एंड ये जो इम्प्लीमेंट किया था, ये किसने किया था? Khadi and village industries commission ने किया था। तो ये आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि वन मार्क के क्वेश्चन में एमसीक्यूज में ये आ सकता है। सो इम्पोज किसने किया था, इम्प्लीमेंट किसने किया था? Khadi and village industries commission ने किया था। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने रूरल, यानी कि गवर्नमेंट ने गांव में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए एक फाइनेंशियल हेल्प लेके आई थी, ठीक है। हर एक उसमें गाइस फाइनेंशियल हेल्प आई है, किसी में फ्री में पैसा नहीं मिल रहा है, सब में फाइनेंशियल हेल्प आई है, लेकिन अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग नामों से, तो वही आपको याद करने हैं। सेकेंड जो स्कीम आई, यानी कि प्रोग्राम आया, उसका हमने नाम उन्होंने दिया प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना। ये तो बहुत फेमस हुई थी, प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री रोजगार योजना, ठीक है। बेसिकली ये आई। अब इसने 92 से 97 में अराउंड 7 लाख लोगों को इसमें रोजगार दिया गया और 2003-4 आते आते 3 मिलियन लोगों को इसका फायदा हुआ, ठीक है। और ये जो रोज रोजगार योजना थी, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना जो थी गाइस, इसमें कहीं पर भी रूरल या अर्बन नाम नहीं आया, तो इट मीन्स ये गांव और शहरी दोनों जगहों के लिए ये योजना थी। और इसमें भी क्या था, फाइनेंशियल हेल्प दी गई थी, यानी कि लोन प्रोवाइड कराया गया था जो लोग अपना बिजनेस खोलना चाहते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड होना चाहते हैं, उन लोगों के लिए, ठीक है। अब बाद में क्या हुआ था, इन दोनों को, यानी कि ये थी आर ई जी पी और ये थी प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना, इन दोनों को मिला दिया गया और इनसे जो मिलकर बनी एक मुख्य योजना, उसका नाम था prime minister employment generation programme. यानी कि इसका प्राइम मिनिस्टर ले लो और यहाँ से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम ले लो। ये आई 1 अप्रैल 2008 में, 2008 में इन दोनों को मिलाकर एक योजना बना दी गई थी, जो कि आप इनके नाम से याद कर सकते हो, prime minister employment generation programme. तो दोनों को मिला के बनाई थी, कब बनाई थी? 1 अप्रैल एट में, ठीक है। अब ये भी सेम यही काम कर रही थी, रूरल एंड अर्बन एरिया में रोजगार प्रोवाइड करने के लिए, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए लोन प्रोवाइड करते थे ताकि लोग अपना बिजनेस खोलें और कमाएं और गरीबी दूर हो, ठीक है। अब इसके बाद गाइज आती है थर्ड योजना, दैट इज कॉल्ड स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। स्वर्ण जयंती नाम अच्छा लग रहा है ना, स्वर्ण मतलब सोना, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। बेसिकली गाइज ये जो रो-, अ, रोजगार योजना थी, जैसे इसका नाम है शहरी रोजगार योजना, तो ये अर्बन एरियाज के लिए, शहर के लिए रोजगार योजना आई थी, जिसमें कि फाइनेंशियल हेल्प ही दी जाती थी और इसे जो स्पॉन्सर किया गया था, यानी कि इसमें जो पैसा लगाया गया था वो 75-25 रेशो में, यानी कि गव-, सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा 75% सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा लगा रही थी और 25% स्टेट गवर्नमेंट लगा रही थी और लोगों को loan assistance, financial assistance, financial help दी जा रही थी ताकि वो लोग अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकें। नाम बदल रहे हैं लेकिन काम एक ही है गाइस, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। नेक्स्ट जो आई उसका नाम था स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना। स्वरोजगार योजना का मतलब क्या हुआ? स्वर्ण जयंती तो सेम रहा, स्वरोजगार खुद से रोजगार लाना है। अब इसमें क्या करा गवर्नमेंट ने, इसमें गवर्नमेंट ने बोला आप लोगों को एक एसएचजी ग्रुप बनाना होगा। एसएचजी की फुल फॉर्म क्या होती है? सेल्फ हेल्प ग्रुप, ठीक है। अब सेल्फ हेल्प ग्रुप का क्या काम था? कभी आप लोगों ने कमेटी डलती देखी है? चार बंदे मिलकर आपस में कमेटी डालते हैं, पैसे डालते हैं और जिस, जिसका नाम आता है उसको वो सारे पैसे मिल जाते हैं, ठीक है। फिर अगले महीने दोबारा से पैसे जोड़ के डालते हैं, फिर जिसका नाम आता है उसको पैसे मिल जाते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी सेल्फ हेल्प ग्रुप में लोग आपस में मिलते थे, पैसे मिलाते थे और एक जिस बंदे को बिजनेस स्टार्ट करना था, होता था उसको लोन के रूप में पैसे दे दिए जाते थे, ठीक है। अब जब उसको लोन के रूप में पैसे मिल जाते थे तो वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। अगर उसको पैसे थोड़े कम लग रहे हैं, यानी कि अगर हम दस लोगों ने मिलकर एक लाख रुपए इकट्ठे करे हैं और एक बंदे को दे दिए कि भाई तू पहले अपना बिजनेस स्टार्ट कर ले, ठीक है, और उसको लिए एक लाख रुपए कम है, तो जो कमी पड़ रही है वो गवर्नमेंट की तरफ से पूरी करी जाती थी, यानी कि फाइनेंशियल असिस्टेंट उसको इसके अंडर सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर मिल जाता था। तो इससे क्या था, स्वरोजगार योजना, यानी कि हम लोग अपना एक सेल्फ हेल्प ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं और एक दूसरे की फाइनेंशियल हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्रिएट किया गया था किसके अंदर, स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना। तो आपको नामों से इसे याद रखना है। बाद में क्या हुआ था गाइस, इनके नाम दोबारा से रख दिए गए थे, तो इसको नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन कहा गया, जो गांव के लिए था उसे नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन कहा गया, और जो शहर के लिए था उसे नेशनल अर्बन लाइवलीहुड कहा गया, लाइवलीहुड मिशन कहा गया।
ठीक है, तो समय समय पर नाम बदलते रहते हैं योजनाओं के, बट काम वही रहते हैं। इनका मेन मुद्दा गरीबी को दूर करना ही था और लोगों में जैसा कि इसका नाम था सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना था। तो सभी में हमने एक चीज़ बड़ी कॉमन सी देखी कि गवर्नमेंट उनको बिजनेस खोल के नहीं दे रही थी, गवर्नमेंट उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रही थी ताकि वो लोग अपना बिजनेस खुद से स्टार्ट करें, आगे आएँ और बिजनेस स्टार्ट करें। अब जो आगे पढ़ेंगे गाइस वो हम पढ़ेंगे वेज एम्प्लॉयमेंट के बाद। So guys wage employment programme, जैसा इसका नाम है वैसे ही प्रोग्राम है, यानी कि wage employment, government employment provide कराती थी। एम्प्लॉयमेंट बोले तो जॉब प्रोवाइड कराती थी वेजेस के बेस पर, यानी कि वेजेस जो वर्ड यूज़ किया जाता है ना गाइस, वो किया जाता है अनस्किल्ड कामों के लिए। और जो लोग ऑफिस वगैरह में स्किल्ड वर्क करते हैं, एजुकेटेड वर्क करते हैं, उनके लिए सैलरी वर्ड यूज़ किया जाता है। उनको जो वो कंपेंसेशन यानी कि जो उनको इनकम होती है उसे सैलरी कहते हैं। लेकिन वेजेस जो वर्ड यूज़ करते हैं वो हम क्यों करते हैं, जैसे जो लोग अनस्किल्ड वर्क करते हैं, जैसे मजदूरी हो गया या कोई भी वैसा काम जिसमें मेहनत, मैं तो ये कहती हूँ मजदूरी में सबसे ज़्यादा हार्ड वर्क होता है, हमारा शरीर ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, उसमें हार्ड वर्क बहुत ज़्यादा होता है। और जितना ही अगर आप पढ़े लिखों वाला काम करते हो वहाँ पे मेंटली हार्ड वर्क ज़्यादा होता है, मेंटल ज़्यादा हमें ब्रेन स्टॉर्मिंग जिसे कहते हैं वो करनी पड़ती है। तो यहाँ पर गाइस अनस्किल्ड काम की बात करी जा रही है, वेजेस जो दी जाती है वो अनस्किल्ड कामों के लिए दी जाती है। हालांकि मेरे हिसाब से वो भी स्किल्ड ही काम होते हैं, भले ही पढ़े लिखे नहीं है लेकिन काम तो कर रहे हैं ना। तो इसमें गाइस सबसे पहले जो योजना थी वो थी संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। जैसे इसका नाम है संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, गवर्नमेंट लेके आ रही थी गाइस किन लोगों के लिए, जो अनस्किल्ड वर्कर्स हैं उनके लिए लेके आ रही थी कि उनको रोजगार दिया जाएगा। सो गवर्नमेंट बेसिकली लोगों के सामने काम रखती थी और लोग उस पर आके काम करते थे और उनको जो इनकम होती थी गाइस, खास बात ये थी कि वो कैश तो मिलता ही था, उसके साथ साथ उनको फूड ग्रेन्स की भी सुविधा दी जाती थी, यानी कि उनको इनकम के रूप में फूड ग्रेन भी दिया जाता था। तो लोग इसमें अपने आप को रजिस्टर करा लो या कह लो वहाँ पे जो भी गांव में थे जो लोग होते हैं मेन जो होते हैं उनको जाके बोलते हैं। तो गवर्नमेंट जब अपना कोई काम लेके आती तो उन लोगों को वहाँ पे जॉब पे लगा दिया जाता था और उनको दिहाड़ी कह लो वो उस तरीके से उनको पैसा मिलता था। तो एक तो गवर्नमेंट ये रोजगार योजना लेके आई। सेकंड लेके आई थी guys national food for work programme, जिसे हम NFFWP कहते हैं, जो कि 2004 में लेके आई थी। बेसिकली इसमें भी गवर्नमेंट ने मिनिमम 100 डेज़ का जो गारंटी होता है कि भाई 100 दिन के लिए गवर्नमेंट ज़रूर काम देगी। जो भी फैमिली में अगर कोई अनस्किल्ड पर्सन है, एडल्ट वर्कर है जो 18 साल से ऊपर की एज का है, वो ये काम को कर सकता है। इसको 2005 में गाइस मनरेगा, मनरेगा आपने नाम सुना होगा, that is MGNREGA, आपको फुल फॉर्म इसकी पता होनी चाहिए, वन मार्क के क्वेश्चन में आ सकती है। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act कहा जाता है। मनरेगा 2005 में इसको इनकॉर्पोरेट कर दिया गया था इसके साथ, जिसमें 2013-14 तक आते आते गाइस 5 करोड़ हाउस होल्ड लोगों को इससे फायदा हुआ।
ठीक है। तो इसमें minimum hundred days guys job provide होती थी और उनको सैलरी दी जाती थी। तो अगेन इसमें भी आप रजिस्टर कराना पड़ता है। अब किसी को कैसे पता चलेगा कि आपको नौकरी की ज़रूरत है, तो अगेन जो भी गांव में लोग होते हैं उनको बोला जाता है, जब गवर्नमेंट स्कीम लेके आती है वहाँ पे काम होता है, तो उन लोगों को दिहाड़ी पर या जॉब पर रख लिया जाता है। कितने दिन के लिए? हंड्रेड डेज़ के लिए तो रखा जाता ही है, ठीक है, ताकि लोगों को अब ये गरीबी दूर करने के उपाय करे जा रहे हैं, ताकि गवर्नमेंट उन लोगों को रखती है, उनको इनकम होती है, तो उनकी बेसिक नीड पूरी हो पाती है। तो ये दो मुख्य योजनाएं तो गवर्नमेंट ये हमारी बुक में अच्छी तरीके से हाईलाइटेड है। इसके अलावा गाइस एक national social assistance programme start किया था जो कि 15 अगस्त 1955, 1995 को किया था। बेसिकली ये जो नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम है ना, नाम से आप देखो national social assistant programme, socially जो लोग ओल्ड एज हैं और जो विडो लेडीज़ हैं जिनके घर में डेथ हो गई है हस्बैंड्स की, या फिर जो 65 आपको पता है ओल्ड एज हो चुके हैं, तो उनके लिए ये बेसिकली आया था जिसमें उनको पेंशन दी जाती थी। आपको अभी भी आपके आसपास होगा कि बहुत सारे लोग ओल्ड एज पेंशन लेते हैं, है ना, तो वो इस स्कीम के अंडर लेते हैं। उसका नाम क्या है? नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम। इस स्कीम के अंदर गाइस पेंशन मिलना स्टार्ट हुई थी, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये तो आज की डेट में आप सब जानते होंगे, मोदी जी 2000 कब आए थे, 14 में इस स्कीम को लेकर आए थे, जिसमें उन्होंने बोला था भैया अपना अकाउंट आपको मुफ्त में खुलवाना है और आपको इसमें क्या दी जाएगा, आपको एक तो सेविंग की हैबिट होगी, दूसरा चीज़ इन्होंने बोला कि भाई आपको अगर एक्सीडेंटल इंश्योरेंस या लाइफ इंश्योरेंस कवर दिया जाता था, सो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस आपको एक लाख रुपए का मिलेगा और लाइफ इंश्योरेंस आपका थर्टी थाउजेंड का कवर किया जाएगा, जो कि जिसके लिए आपको कुछ भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको क्या करना है, बैंक में अपना एक अकाउंट खुलवाना है। तो ये तो हाल ही में आई है, तो आपको ये याद होना चाहिए, एमसीक्यू में पूछ सकते हैं। तो गाइज ये different different wage employment programme आए थे, इनको आपको ढंग से याद करना है क्योंकि एमसीक्यूज़ में वो बहुत बारीक क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछ सकते हैं, जो कि हम जब पढ़ते हैं तो हमें सारे सिमिलर लगते हैं, बट ऐसा नहीं है, ये किसी ना किसी बेसिस पर एक दूसरे से अलग है, तभी गवर्नमेंट कुछ ना कुछ चेंजेस करके अपनी नई नई स्कीम्स लेके आती है। आई होप गाइज आपको ये समझ आया होगा, और अगर समझ आया तो लाइक ज़रूर करना है, ऐसे नहीं जाने दूंगी, लाइक ज़रूर करना है और अपने डाउट आप मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.